हेलो फ्रेंड्स, Income Tax के अंदर एक सेक्शन है, section 87A। 87A की rebate कैसे मिलती है ये आज हम इस वीडियो के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक पर्सन्स का क्वेश्चन आया था कि सर 87A की rebate कैसे मिलती है, इस पर एक वीडियो बनाइए। तो आज हम इस वीडियो के अंदर डिटेल में डिस्कस करते हैं कि 87A क्या होता है, इसकी rebate आपको कैसे मिलती है, ये सब कुछ देखने वाला है। Income Tax के अंदर जब भी हम Income Tax Return फाइल करते हैं उसके अंदर 5 हेड्स होते हैं। Income from salary, income from house property, income from, uh, PGBP यानी कि profit and gain from, uh, business and profession, इसके बाद कैपिटल गेन और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। इन पांचों हेड से अगर आपकी किसी भी हेड से आपकी इनकम हो रही है, सेपरेटली उसका कंप्यूटेशंस बनता है, वो कंप्यूटेशंस आप रेट दें, यानी कि सैलरी के अलग से कैलकुलेशन बनता है, house property, uh, PGBP, capital gain और अदर सोर्सेस। इन सब का सेपरेट कैलकुलेशन बनने के बाद आपकी इनकम आती है ग्रॉस टोटल इनकम, जिसको हम बोलते हैं ग्रॉस टोटल इनकम। ये ग्रॉस टोटल इनकम आपकी यहां पर आ जाती है। इसमें से अगर आप ऑल टैक्स रिजाइम्स के थ्रू रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो यहां पर आपको कुछ डिडक्शंस मिल जाते हैं। डिडक्शंस यानी कि 80C से लेके 80U के डिडक्शंस जो होते हैं वो आपको मिलते हैं, यानी कि अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो वो डिडक्शंस आप अवेल कर सकते हैं। इसके बाद आती है सर आपकी नेट इनकम। नेट इनकम पर बनता है सर आपका टैक्स कैलकुलेशन, यानी कि अब ये जो इनकम आती है उस पर आपका टैक्स का कैलकुलेशन होता है। अब हम बात करते हैं न्यू टैक्स रिजाइम्स के हिसाब से, क्योंकि न्यू टैक्स रिजाइम्स इस साल यानी कि फाइनेंशियल ईयर 23-24 से बाय डिफॉल्ट हो चुका है कि अगर आप रिटर्न फाइल करेंगे आपका टैक्स का जो कैलकुलेशन होगा वो कैलकुलेशन आपके न्यू टैक्स रिजाइम के हिसाब से होगा। तो यहां पर अगर हम न्यू टैक्स रिजाइम्स की अगर बात करें तो न्यू टैक्स रिजाइम्स का जो स्लेब रेट है वो स्लेब रेट है आपका 0 से लेके 3 लाख तक 0% का टैक्स है, 3 से लेके 6 लाख तक 5% का टैक्स है, और 6 से लेके 9 तक आपका 10% का टैक्स है, और 9 टू 12 आपका 15 का टैक्स है। ठीक है, अब हम यहां पर टैक्स कैलकुलेशन करते हैं तो टैक्स कैलकुलेशन अगर हम करते हैं कि हमारी इनकम अप टू 6 लाख रुपीज है, अगर आपकी इनकम 6 लाख रुपया है तो 0 से लेके 3 लाख तक सर आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना है। ठीक है, यानी कि 0 टैक्स आता है। 3 टू 6 लाख पर 5% का टैक्स है तो ये आता है सर आपका 15,000 का टैक्स। कितना आता है? 15,000 का। अब आपकी इनकम अगर 7 लाख रुपीस तक है, 7 लाख रुपीस तक आपकी इनकम है, तो यानी कि 6 लाख टू 7 लाख आपका कितना होता है? 1 लाख। 1 लाख पे 10% कितना होता है सर? 10,000 रुपीज। तो टोटल टैक्स आपका कितना बच जाता है? 25,000 रुपीज। ये आपका टैक्स है। अगर आपकी ये वाली इनकम, नेट इनकम, अगर आपकी नेट इनकम 7 लाख रुपीस तक है, 7 लाख तक अगर आपकी इनकम है, तो न्यू टैक्स रिजाइम के हिसाब से आपका जो टैक्स बनता है वो बनता है सर 25,000 रुपीज।
अब गवर्नमेंट ने बोला कि सर स्मॉल टैक्स पेयर यानी कि जो छोटे लोग हैं, जिनका कोई ज्यादा इनकम नहीं है, बहुत छोटे लोग हैं, उन्होंने उनको रिलीफ दिया। रिलीफ उन्होंने ये दिया कि अगर आपकी इनकम सात लाख तक है, अगर आपकी इनकम सात लाख तक है तो हम आपसे टैक्स नहीं लेंगे, हम आपसे टैक्स नहीं लेंगे। ये जो भी टैक्स बनता है आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का जो टैक्स बनता है, इसका हम section 87A में हम आपको rebate दे देंगे। क्या दे देंगे सर? Rebate. तो rebate आपका कितना मिल जाता है सर? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। तो अब आपका जो टैक्स पेबल आता है वो टैक्स पेबल आता है सर आपका जीरो। क्लियर हो गया आपको यहां तक। अगर आपकी इनकम सर पांच लाख है, अगर आपकी इनकम कितनी हो रही है सर पांच लाख है, तो पांच लाख मतलब तीन लाख तक तो कोई भी टैक्स नहीं है। दो लाख है, दो लाख पर पांच परसेंट के हिसाब से आप मान के चलिए टेन थाउजेंड रुपीज का जो भी आपका टैक्स बनता है वो टेन थाउजेंड रुपीज का टैक्स है। तो यहां पर आपको 87A का rebate कितना मिल जाएगा? टेन थाउजेंड रुपीज, यानी कि जितनी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज तक आपका जो भी टैक्स बनता है उसका rebate आपको section 87A में आपको मिल जाता है, उस पर आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना होता। ठीक है, ये बताया उन्होंने normal tax payer, small tax payer के लिए। अब सर ऐसा टैक्स पेयर है कि जिनकी इनकम सात लाख रुपए से ज्यादा हो रही है, जिनकी इनकम सात लाख रुपए से ज्यादा हो रही है। सात लाख का मतलब हम ये मान के चलिए कि सर सात लाख एक हजार फॉर एग्जाम्पल आपकी इनकम है, सेवन लाख वन थाउजेंड रुपीज आपकी इनकम है। अब इसके हिसाब से टैक्स कैलकुलेशन कैसे होगा? तो जीरो से लेके थ्री लाख तक सर जीरो टैक्स है, थ्री से लेके सिक्स लाख तक सर पंद्रह हजार का टैक्स है, और सिक्स लाख टू सेवन लाख हम मान के चले तो दस हजार का टैक्स है, और सेवन लाख टू एक यानी कि वन थाउजेंड, वन थाउजेंड रुपीज पर अगर हम दस परसेंट माने तो कितना टैक्स है? सौ रुपए का टैक्स। टोटल टैक्स कितना होता है सर आपका? Twenty five thousand one hundred rupees. ये आपका टैक्स बनता है अगर आपकी इनकम सात लाख एक हजार रुपये है। अब यहां पे आपकी इनकम सेवन लाख रुपीज से क्रॉस कर गई है, आपकी इनकम सेवन लाख रुपीज से क्रॉस कर गई है, इसके लिए आपको section 87A का rebate नहीं मिलता है। आपको section 87A का जो rebate था आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज, वो rebate आपको नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता है? क्योंकि अब आप स्मॉल टैक्स पेयर नहीं रहे, आप तो ज्यादा हो गए, यानी कि आपका ज्यादा टैक्स बन गया। तो अब आपको यहाँ पे ये पूरा पच्चीस हजार सौ रुपये आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। ये आपका आता है टैक्स पेबल। क्लियर हो गया? ये क्या आता है सर आपका टैक्स पेबल। ये हम बात करते हैं न्यू टैक्स रिजाइम्स की। तो न्यू टैक्स रिजाइम्स में अगर आपकी इनकम सात लाख तक है, वो सभी इनकम, नेट इनकम की बात करें, अगर हम सैलरी की बात करते हैं सैलरी में आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाता है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का। तो और सीसीडी सबसेक्शन टू के थ्रू अगर आप एनपीएस के अंदर एम्प्लॉयर अगर आपका कंट्रीब्यूशन करता है तो वो डिडक्शंस भी आपको सैलरी में मिल जाता है। तो सैलरी की नेट इनकम आ जाती है, वो नेट इनकम और अदर हेड्स की नेट इनकम, वहां पर ग्रॉस टोटल इनकम आती है। अब आपको यहाँ पे डिडक्शंस नहीं मिलते हैं न्यू टैक्स रिजाइम में। तो यहाँ पर आपकी नेट इनकम जितनी ग्रॉस टोटल इनकम होती है वही आपकी नेट इनकम होती है। नेट इनकम पर कैलकुलेशन करते हैं, सात लाख रुपए तक आपका section 87A का आपको rebate मिल जाता है। और इसके बाद अगर आपकी कोई भी इनकम होती है तो फिर वो वाला टैक्स का rebate यानी कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज भी आपको पे करना होता है। तो यहाँ पर जो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है ना, ये exemption limit only for three lakh rupees तक है। अगर आपकी इनकम सेवन लाख रुपीज से क्रॉस कर जाती है तो आपकी इनकम यानी कि बेसिक एग्जम्पशन लिमिट थ्री लाख है, इसके ऊपर तो आपको टैक्स पे करना है, यानी कि थ्री लाख रुपीज से जितनी भी आपकी इनकम और बढ़ रही है उस पर आपको टैक्स पे करना है। तो section 87A का rebate आपको कब तक मिलता है? अगर आपकी नेट इनकम, ये वाली इनकम अगर यहाँ पर सेवन लाख रुपीस तक है, सात लाख तक है, और सात लाख एक भी अगर आपकी इनकम हो जाती है तो फिर आपको यहां से जो भी आपका टैक्स बन रहा है वो टैक्स अब आपको पे करना होता है। ये तो बात करते हैं हम न्यू टैक्स रिजाइम्स की। ओल्ड टैक्स रिजाइम्स की जो लिमिट है वो लिमिट है सर आपकी फाइव लाख रुपए, यानी कि जो ओल्ड स्लैब रेट है, ओल्ड स्लैब रेट है सर उसमें टू पॉइंट फाइव लाख तक जीरो टैक्स है, जीरो से टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव से पाँच पर सर पाँच परसेंट का टैक्स है, और पाँच से फिर दस पर ट्वेंटी परसेंट का टैक्स है। तो यानी कि यहाँ पर ढाई लाख पर पाँच परसेंट के हिसाब से बारह हजार पाँच सौ रुपये का टैक्स बनता है। तो इसकी rebate आपको मिल जाती है अगर आपकी नेट इनकम पाँच लाख रुपए तक है, वहां पर आपको एग्जम्पशन भी मिलते हैं, सॉरी डिडक्शंस मिलते हैं आपको वहां पे सेक्शन एटी सी से एटी यू के बीच में जो डिडक्शन वो सभी मिलते हैं। वो निकालने के बाद अगर आपकी इनकम पाँच लाख तक है तो आपको बारह हजार पाँच सौ रुपये का rebate मिल जाता है, यानी कि आपको टैक्स पे नहीं करना होता है। इसके बाद आपका जितना भी टीडीएस डिडक्ट हुआ है वो टीडीएस, टीडीएस आपका पूरा रिफंड हो जाता है, यानी कि जितना भी टीडीएस है वो सभी टीडीएस आपका क्या हो जाता है, रिफंड हो जाता है। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हमने देखा कि section 87A का rebate आप किस तरह से ले सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन था, आई होप कि ये कंफ्यूजन आपका अब क्लियर हो गया। तो आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मुलाकात करते हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि लाइक करने के सर पैसे नहीं लगते, लेकिन हमारा कॉन्फिडेंस सर जरूर बढ़ता है। अगर आप Income Tax Expert या फिर टैक्सेशन एक्सपर्ट बनना चाहते हैं या फिर आप taxconsultant बनना चाहते हैं तो हमारा कोर्स है taxconsultant course, income tax expert course, TDS expert course, GST expert course या फिर taxation, taxation experts course, balance sheet finalization of account, ये सब कुछ कोर्सेज अलग अलग सेपरेटली है। कंबाइन करना चाहते हैं तो मोर डिस्काउंट है, अगर आप सेपरेटली करना चाहते हैं तो अलग अलग कोर्सेज आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको स्क्रीन के ऊपर नंबर दे रखा है या फिर आप हमारी वेबसाइट्स पे जा सकते हैं, वहां पर भी आप देख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मुलाकात करते हैं। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you so much.